Hello बच्चो, कैसे हो बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया? तो देखो बच्चो, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है? आज है बटे हमारे पास क्लास ट्वेल्फ का यूनिट नमबर 11 का वीडियो नमबर 17 तो बिटे ये 11 यूनिट का 17 वीडियो है और इससे पहले 16 वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे और नीचे बिटे डिस्क्रिप्टन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा जहां आप यूनिट नंबर 11 को पूरा पढ़ सकते हो और अपने सुन्दर से नोड बना सकते हो जो एक्जाम में आपकी बहुत जादे हैल्प करेंगे ठीक है वीटे तो देखते हैं आज का हमारा टार्गेट क्या है आज का हमारा टार्गेट है विटे यूनिट नमबर ग्यारा के NCRT के पठ्थे नहित प्रस्न और इसका भाग दो आज हम पढ़ रहे हैं हमने इससे पहले वीडियो में पठ्थे नहित प्रस्नों का क्योश्य नमबर एक से लेके क्योश्य नमबर 7 तक का सॉल्यूशन आपको दिया है और इस वीडियो में हम क्योश्य नमबर 8 से क्योश्य नमबर 12 तक के क्योश्य सॉल्व करेंगे हमारी NCRT की बुक के पठ्थे नहित प्रस्न ठीक है विटे तो इस तरीके से इस वीडियो में हमारे पठ्थे नहित प्रस्न कंप्लीट हो जाएंगे फिर हम कल से स्टार्ट करेंगे अपनी NCRT की यूनिट नमबर 11 की exercise या अभ्यास प्रस्न ठीक है विटे तो चलो वच्चो जल्दी से आज की पढ़ाई शुरू करते हैं तो विटे आज हमें पढ़ना है यूनिट नमबर 11 के पठ्थे नहित प्रस्नों को और क्योश्चे नमबर 8 से आज हमें study करने हैं ठीक है विटे तो देखते हैं आज हमारे पास है यूनिट नमबर यूनिट नमबर 11 के NCRT के NCRT NCRT के पठ्थे नहित प्रस्न पठ्थे नहित प्रस्न और ये हैं बिटे क्योश्चे नमबर 8 से क्योश्चे नमबर 12 कर ये चीज आज हमें डिस्कस करनी हैं यूनिट नमबर 11 NCRT पठ्थे नहित प्रस्न क्योश्चे नमबर एक आट से लेकर और कियो से नंबर बारा तक ठीक है वेटे तो पहले देखते हैं हुम क्योजे नंबर आध देखते हैं इन्होंने कहा है ऑर्थूवे पैरा नाइट्रो फिनॉल और्थोवे पैरा नाइट्रो फिनॉल फिनॉल से अधिक अमलिय होते हैं बिल्कुल सही बात है फिनॉल से अधिक अमलिय होते हैं आपको पता है क्यों होते हैं अधी गमली है मैंने आपको समझा रखा है क्योंकि जो नाइट्रो गूरूप आता है एन-ोजु उसकी आदत होती है इलेक्ट्रon को अपनी तरफ खेंचनेगी इलेक्ट्रon खेंचने वाला गूरूप है और यदि वो इलेक्ट्रोन को अपनी तरफ खेंचेगा तो क्या होगा कि जो फुनॉक्साइड आयन बनेगा एच पड़ेटिव रिलीज होने की टैंडेंसी बढ़ जाएगी और फिन ॉक्साइड आयन बनने की टैंडेंसी बढ़ कि आप ऐसा भी कह सकते हो फिनॉक्साइड आयन जल्दी बनेगा तो जिसकी वज़े से एसे डी करेक्टर क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा मैं अभी आंसर में भी इस बात को समझाऊंगा उनके संगत फिनॉक्साइड आयनों की उनके संगत फिनॉक्साइड आयनों की आयनों की जगा आयम से लिख दिया बिल्टे मैं ने फिनॉक्साइड आयनों की अनुनादी संरसनाएं बनाईए अनुनादी संरसनाएं बनाओ बनाईए लिख दो या बनाओ लिख दो ठीक है वेटे ये क्योस्चन है इन्होंने हमें कहा है और्थोर पैरा नाइट्रो फिनॉल इनका जो फिनॉक्साइड आयन होता है उसी अनुनादी संरसनाएं बनानी है नंबर एक यहां से मैं आं से लिख रहा है इसका लो यहां से आं से लिखेंगे और सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले दिया इन्होंने और्थो नैट्रो फिनॉल तो हम बात करेंगे ओर्थो नाइट्रो फिनॉल गी ओर्थो नाइट्रो फिनॉल का फिनॉक्टाइड आयन इसका फिनॉक्टाइड आयन वनाँगा मैं देखो कैसे ध्यान से समझेंगे सब बच्चे बिलकुल ओर्थो नाइट्रो फिनॉल जो है उसके फिनॉल के ओर्थो पो तो और्थो नाइट्रो फिनॉल से बनने वाला जो फिनॉसाइड आयन होता है ना बिठे वह ऐसा होता है देखो ध्यान से यह तो आपका रिंग है बैंजीन रिंग इस तरह मैं बना देता हूं इसे और इसके टॉप पे होता है ओएच पर ओएच का हमने एच पॉजिटिव न लोड़ दिया एक सिंगल मॉंड ओ नेगेटिव और एन के उपपर होता है पॉजिटिव चार्ज क्योंकि देखो चार मॉंड बना रखे इसने तो पॉजिटिव चार्ज होगा जबी तो चार मॉंड बनाए है तो यह और्थो नाइट्रो फिनॉल का फिनॉक्साइड आयन ह हमें बतानी है इसकी अनुनाधी संस्दाइग तो अनुनाधी संस्दाइग बताने के लिए आपका एक तो हाँ बनोगा एंस्टिक्शन एक बनोगका बिटे हँ देख किरो ध्यान से कितने होई हैं दो 1 여ंवन जाएगा 3 और 1 बनेगा 4 एक हाँ बन जाएगा 5 और्येग है बन जाएगा छेंट स्ट्रक्चर की हमें साइब जबरत पड़ेगी ठीक है चलो बनाते हैं अब ध्यान से समझना पड़ेगा आपको क्या होगा विटे आपको बताएगी यह इस दूसरे में बदलती रहती हैं जितनी भी अनुनादी संद्चनाई बनेगी यह दूसरे में क्य में बदलती रहेंगे क्या होता है विटे ध्यान से छोता यह है कि यह जो आपका नेगेटिव चार्ज है इसका मतलब है कितने इलैक्ट्रlungen है दो यह दो यहां आजाते हैं और ही यहां के बनाएंगे डबल बॉर्ण जब यहां डबलमांड बनेगा तो इस वाले भान्ट सी ज़रूरत ही नहीं है जब इस वांड की जरूरत नहीं है तो इस वांड के दुन्नों इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे यहां थीच है बेटे तो होगा क्या देखो यहां क्या बना है डबल बॉंड और डबल बॉंड के उपर क्या जुड़ा है तो अब नेकरटीव bond oxygen है single bond O negative है और यहां आ चुका है negative charge पहले यहां था यहां से यहां आ चुका है ठीक है यह वाला bond जोंकते हो है और यह वाला bond भी जोंकते हो इस structure को देखो ध्यान से आप आपको पता चला होगा कि क्या हुआ अब क्या होगा विटे अब यह होगा कि यह जो नेगेटिव चार्ज हमने है इस नेगेटिव चार्ज के दोनों इलेक्ट्रोन यहां आके क्या बनाएंगे double bond और जब यहां double bond बनाएंगे तो इस double bond की कोई ज़रत नहीं है इसमें से एक bond पाई बनाएंगे दोनों इलेक्ट्रोन यहां सिफ्थ हो जाएंगे ठेक है विटे पाई बनाएंगे दोनों इलेक्ट्रोन कहां सिफ्थ हो जाएंगे उस oxygen atom के उपर तो होगा क्या यह double bond oxygen जूंका त्यों है यह वाला bond भी इस पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा इस पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा है इसमें क्या होगा यहां क्या बन जाएगा double bond और यह N है और positive charge है इसके उपर और पेटे यहां बचेगा single bond क्योंकि एक bond के दोनों electron oxygen atom पर shift होगे और यह भी आपका क्या है क्य alma को कि झान ठीक है अब क्या होगा अब यह होगा इस पे no तो निचे वाला उकसीजन अटम में न इस निचे वाले उकसीजन एटम के उपर जो नेगेटिव चार्ज के दुनों इलेक्ट्रॉन यहां सिफ्ट हुए तो उसके वज़े से क्या होगा यह तो हमने यहां नहीं बताना बेटे यहां बताना है यहीं तो पहुंच गे थे हम इसके दुन्नों इलेक्ट्रोन कहा हो जाएंगे यहां सिफ्ट हो जाएंगे जब दुन्नों इलेक्ट्रोन यहां सिफ्ट होगे और यहां बना लेंगे क्या वेटे double bond बना लेंगे यहां और यदि यहां double bond बन गया है तो क्या होगा फिर इस double bond की कोई आप शक्ता नहीं इसके दुन्नों electron shift हो जाएंगे यहां और यहां आ जाएगा negative charge समझ रहे कितने shift दिखाए मैंने 3 मैं यदि यहां 2 shift दिखाथता तो एक अनुनादी संदशना और बढ़ जाती हमारी इसलिए मैंने एक साथ 3 shift दिखाए हैं इसके दुन्नों electron negative charge के यहां double bond बनाएगे फिर इस double bond की आपशक्ता नहीं है इस double bond के मैंसे जो pi bond है उसके दुन्नों electron ही हां shift हो गए और यहां double bond बन जाएगा और जब यहां double bond बन गया तो इस bond की आपशक्ता नहीं है इस pi bond के दुन्नों electron shift होगे यहां negative charge देंगे तो यह तो है double bond O ठीक है बटे अब बताओ यहां क्या बनाओ single bond बचा है यह n बचा है यह positive charge बचा है और यहां single bond O negative बचा है और यहां बन गया बच्छे double bond O ऐसा ही तो बनाए double bond O और बटे यहां से इस bond के दुन्नों electron यहां बना लेंगे double bond यह बनागी हमें double bond और इस bond के दुन्नों electron हीह शीट होगे कि अब तो आपको पताईए अब तो रिंग पर आगे आप रिंग तो आपको सिखा रखा आए कहीं बार इसके दुनें इक्ट्रों कि यहां डबल बॉंड बनाएंगे फिर इन बॉंड की जोड़त है यह इलेक्ट्रॉं बॉंड के दुनों हरा नेगेंटिव चार्ज डव गयाँ बनेगा तो इसके दुनों इलेक्ट्रोन यहां मूग करके तो हिए बन जाएगा और इस वोन्ड के दुन्हों पर अब क्या बता है अब आपको पता है कि ये जो negative charge है ये यहां आके दुन्नों electron क्या बना लेंगे double bond और जब यहां double bond बनेगा तो इन में से pi bond की या double bond की यहां कोई आवशकता नहीं है इस double bond में से pi bond के दुन्नों electron फिर दुबारे move कर जाएंगे उपर तो यहां क्या होगा बिटे देखो जब यह move कर गे उपर तो यहां single bond बचा और O के उपर फिर negative charge आया है यहां N है N के साथ क्या है single bond O negative है और double bond O है ठीक है बिटे एक bond यहां बना है एक bond यहां बना है और एक bond in electron की वज़े से यहां बना है तो ऐसा structure आपको मिलेगा तो यह सारी क्या है अनुनादी संद्रचनाई है और तो नाइट्रो फिनॉल से बनने वाले फिनॉक्साइड आयंगी देखो इन्होंने कहा था ना उनके संगत फिनॉक्साइड आयंज की अनुनादी संद्रचनाई बनाओ यह अनुनादी संद्रचना हमने बना दी अच्छा यह तो और्थो नाइट्रो फिनॉल की थी इन्होंने और्थो के साथ पैरा भी तो कहा था पैरा नाइट्रो फिनॉल तो पैरा नाइट्रो फिनॉल की भी बनानी पड़ेगी नंबर दो लिख रावें नंबर दो पारा नाइट्रो थीनोक्साइड आयान ऐसे लिख दू कभी आप कन्फिूजन आपको हो फीनोक्साइड आयन पारा नाइट्रो का फीनोक्साइड आयन चलों यहां भी लिख दू ओर्थो नैट्रोफिनॉल का फिन आक्साइड आयन ठीग है बिटे कभी आग कन्फूज हो जाओ नोट्स बनागते हुए कि ये तो सर ओर्थो नैट्रोफिनॉल नहीं है और जो मैं निश्चे बनाऊंगा उसे समझोगी पैरा नैट्रोफिनॉल नहीं है दिखो यह हमारा रिंग है देखिए और सब स्वाएं पर यह हमारा है वैजीन यह बना दिया थोड़ा एक एक बनी प्रिंग यहां बनेगा दो एक बनी रिंग यहां बनेगा तीन एक बेंजिनरिंग है बनेगा चार और पाँच और छेंड यह बना दिये बेंजिनरिंग है बने छेंड हमें पता है जो संरचनाई बनेगी वे एक दूसरे में बदलती रहेंगी क्योंकि यह अनुनादी संरचनाई है बनेगा बनेगी क्या है पता अनुनादी संरचनाई रैजोनेटिंग इस्ट्रॉक्चर आप देखो यह है पैरा पैरा नैट्रोफिनौल आपको बताएं यहां तो नेगर्टी होगा एक बॉंड एक बॉंड और एक बॉंड इस तरह के बॉंड होंगे और बटे ओर्टो मेटा पेरा यहां होगा एन और एन्ड के उपपर होगा positive charge यह दिखा दिया मैंने एन अपर positive charge हैfik यहां हर जगा एंड के उपपर positive charge होना चाहिे ह佐ल ठीक है ही यहां भी क्या होना चाहि यह पर positive charge यह चीज धिया로 न रखनी है आपको और इसके उपपर दो oxygen जुड़े होंगे एक तो होगा सिंगल मॉंड से उसे तो आप ओगे ओ नेगेटीव एक होगा डबल बॉंड से वो है अब देखते हैं चलो किस तरह की संरचनाएं बनती हैं बिल्कुल वैसे ही चलेंगे हैं जैसे अभी उपर हम चलें यह नेगेटीव चार्ज है इसका मतलब दो इलेक् करके हैं देंगे नेगेटीग चार्ज तो यह थो डबल ऑ्न करके हमने बना दिया और यह सिफ्टे खोगे उलेक्टॉन तो यह बना दिया नаєगेटीग चार्ज है अब क्या हुआ बिटे यह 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 वॉंड है यह है अन पोजिटिव यह सिंगल बन से जुड़ा है ऑ-बल बनाएंगे और यदि दोनों इलेक्टोन इहां सिफ्ट होगे डबल बनाते हैं तो इस वाले बॉंड की कोई आप शक्ता नहीं है इस बॉंड के दोनों इलेक्टोन इहां सिफ्ट होगे बनाएंगे negative charge क्या बनाएंगे बिटे negative charge देखो double bond O और यह यहाँ यही तो बनेगा bond इसकी वज़े से यहाँ double bond बनेगा और यहाँ आजाएगा negative charge और यह single bond N इसके उपर positive है यह O negative है और यह double bond O है ठीक है यह वाला bond तो जोगा तो रहेगा इसमें तो कोई change नहीं हुआ अब क्या होगा बिटे बताओ अब आपको पता है कि यह जो negative charge है इस negative इस वाले negative charge की बात कर रहा है इसके कारण यहाँ बनेगा double bond और जब यहाँ double bond बनेगा तो इस double bond की आवशक्ता नहीं है इस double bond का एक five bond अपने दुनों electron को यहाँ लेकर जाएगा नेगेटिव चार्ज डबल अप करेगा होगा क्या double bond O ध्यान से देखते रही हो यह bond जूंका त्यूं है यह वाला bond किसमे convert हो जाएगा double bond में जैसे यहाँ convert हुआ था double bond में देखो and positive charge है यह O नेगेटिव और यह भी O नेगेटिव बन जाएगा देखो यह तो था ही यह भी बन गया और यह वाला bond जूंका क्यों है अब इसके उपर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है अब क्या होगा अब इसकी बारी आई इसकी क्या होगा यह electron का जोड़ा यहाँ जाकर double bond बनाएगा जब यह दबल बन बन गया तो यहाँ से पाई bond के दूनों electron यहाँ जाकर double bond बना गएगा और येदी है यहाँ double bond बन गया तो इस double bond की आवशकता नहीं है πाई के दूनों electron यहाँ चले जाएगे और negative charge यह वे तो और यहां पताओ यहां तो सिंगल बॉंड बचाए और सिंगल बॉंड के बीचे एन-पॉजिटिव और यहां क्या बचा है बैटें यहां तो डबल बॉंड बन गया है O negative charge यहाँ पहुंच गे double bond बनाने के लिए और यह O negative अब देखो यहाँ double bond जब बना है तो इसके दुन्नों electron यहाँ move करेंगे तो negative charge यहाँ पहुंच जाएगा तो यह वाली आपको अनुनादी संरचना मिलेगी अब क्या होगा कि यह जो negative charge है इसके दुन्नों electron move करके यहाँ double bond बनाएंगे तो इस double bond की कोई आवशकता नहीं है क्योंकि carbon charge से जादे सही हो जाकता तो दिखाई नहीं सकता है तो इसके pi bond के दुन्नों electron फिर दुबारे वापस और O negative तो यह यहाँ O के उपपर negative charge एक bond यह है एक bond यह है एक नया bond बना है यहाँ और यह निच्चे का हिस्ता जोंका तुम है तो इस तरीके से आपको अनुनादी संद्चनाई मिलेगी यह तो था ortho nitro phenol का phenoxidion और यह है para nitro phenol का phenoxidion अब देखो मैं आपको बताऊँ एक बात एक तो सवाल यहाँ यह बनता है कि जो ortho या para position ते nitro group आ जाता है तो उसकी वज़े से phenol का acidic character क्यों बढ़ जाता है वो ज़्यादे acidic क्यों हो जाता है उसका reason पता क्या है वेटे उसका reason यह है कि भई यदि आप इस phenol के बात करो यह OH था मालो यहाँ O की जगा क्या था OH कहां समझाओं आपको यहाँ समझा दू देखो यह मालो हमारा benzene ring है और इसके उपर था O bond H ठीक है बटे तो इस O bond H का का क्या है इस bond के दुन्नों electron oxygen की तरफ को सरके गे होंगे और bond के दुन्नों electron oxygen की तरफ को जितने सरके होंगे oxygen उतना जादे electron के जोड़े को ग्रेहन करेगा मतलब अपनी तरफ लेखे और इसे कहेगा कि तुम बाहर चले जाओ H positive ion बनके यानि oxygen electron के जोड़े को जितना अपनी तरफ खेंच लेगा H positive ion के release होने का tendency उतना ही पड़ेगा ये बाद तो पक्की है ये electron का जोड़ा है जिसे आप कहते हो bond pair of electron इस bond में दो electron जो participate कर रहे हैं वे दुन्नों electron ऐसे बनाए हैं हमने और वे दुन्नों electron oxygen की तरफ को सरके वे होंगे because oxygen का व्यद्धियू तरिनात्मक्ता hydrogen से जादे है ठीक है ये अच्छी बात है पर benzene ring बहुत ज़्यादे effect करता है इस चीज़ को benzene ring इस चीज़ को बहुत ज़्यादे प्रभावित करता है कैसे प्रभावित करता है कि जब benzene ring के उपर NO2 group आ जाता है तो NO2 group का जरह ये वाला अनुनादी संद्रचना देखो तो सही ये star लगाया मैंने इस अनुनादी संद्रचना को देखो दियान से इस अनुनादी संद्रचना में आपको साफ नजर आ रहा है कि ये जो NO2 group है electron लेने की आदत है electron खेंचने की आदत है देखो electron ले रहा नहीं यदि इन सभी अनुनादी संदचनाओं में से इस अनुनादी संदचना को देखा जाए तो ये वाली अनुनादी संदचना सबसे ज़्यादे सपोर्ट कर रही है फिनोल को एसिडिक होने में सबसे ज़्यादे supportive है, सबसे ज़्यादे help कर दी है, क्योंकि यहाँ साफ नजर आ रहा है कि N.O.2 group electron को खेंच रहा है अपनी तरफ. तो electron को खेंचने से क्या होता है? जब यहाँ कोई group आपने N.O.2 या यहाँ N.O.2 या यहाँ N.O.2 अटेच कर दिया, तो वे group electron को खेंचने का नहीं चरह है उनका, और electron को खेंचने का नहीं चरह है, तो उनका effect ही यहाँ तक पड़ेगा, और जब उनका प्रभाव यहाँ तक पड़ेगा, तो यह bond pair of electron खेंचेगा इस तरफ को, और जब इस तरफ को खेंचेगा, पर जब आपने यहाँ N.O.2 गुरुप लगा दिया, यहाँ लगा दिया N.O.2 गुरुप तो वो N.O.2 गुरुप ऑक्सीजन का और ज़्यादे मदद करता है, जिसकी वज़े से electron pair और भी ज़्यादे इधर को सिफ्ट होता है, और polarity और भी ज़्यादे डवलप होती है, और H.O.1 के यहाँ से छोड़ के भागने का tendency, या फिर प्रकरती या प्रवर्ती और भी ज़्यादे बढ़ती है, इसलिए हमें पता चलता है कि N.O.2 ग्रूप प्रजेंट होने से क्या होता है, फिनॉल का S.E.D. करेक्टर बढ़ता है, अमली एलक्षन बढ़ता है, ठीक है गटे, तो इस वाले structure को ध्यान रखना है, यह जो second structure है, सबसे ज़्यादे supportive है, यदि आप S.E.D. करेक्टर को सप S.E.D. होता है, यह बात भी तो आपको सिखाई है, यह बात तो clear होगी चलो, कि हाँ भई, फिनॉल S.E.D. है, अब हम यहाँ क्या पढ़ रहेगी, फिनॉल के उपर हमने कौन सा ग्रूप लगा दिया, N.O.2, तो N.O.2 ग्रूप लगाने से, फिनॉल का S.E.D. करेक्टर जैसे, O और H के बीच जो बांड है, इसके polarity, इसकी दुरूवियता बढ़ती है, जादे बढ़ने से H positive wine release होने की tendency increase होती है, ठीक है बिटे, पर यदि मैं आपको यूं कह दूँ कि फिनॉल है, और फिनॉल के उपर आपने लगा दिया है, फिनॉल के उपर क्या लगा दिया ठीक है बिटे, वो product फिनॉल से कम acidic होगा, तो यदि कोई group आप electron खेंचने वाला लगाते हो, तो acid character बढ़ता है, और electron release करने वाला लगाते हो, छोड़ने वाला लगाते हो, तो acid character घड़ता है, इसका मुख्य कारण पता क्या है, देखो ये सारी बाते मैंने आपको बता दी, बहुत अच्छी बात है, पर बिटे, असली कारण ये है, सुनी हो ध्यान को, असली कारण ये है, कि जो phenoxide ion बनेगा न, NO2 group लगाने के बाद, जो phenoxide ion बनेगा, वो phenoxide ion जादे stable होगा, जादे स्थाई होगा, मानलो आपके पास, ऐसा, मानलो इसपे NO2 group नहीं है, मानलो मैं जब भी तो phenoxide ion अनुनादी संद्रचनाई दिखाता है, क्या दिखाता है, अनुनादी संद्रचनाई, पर पहली बात तो यह है, कि उन अनुनादी संद्रचनाई होगी, संख्या कम होगी, और यदि अनुनादी संद्रचनाई होगी, मतलब यहां से यदि इस S qualitative को मैं हटा तो इस अकेले फिन ऑक्साइड आयन की अनुनादी संद्चनाई कम बनेगी और जब कम बनेगी अनुनादी संद्चनाई तो आपको पता है कि इस्टेबिलिटी भी क्या होगी कम होगी क्योंकि इस्टेबिलिटी अनुनादी संद्चनाई तो यदि आप अकेले फिन ऑक्साइड आयन की बात करो तो इससे जो भई हां से एच्पॉजिटिव निकल के गया है तो फिनॉल से बनने वाला जो फिनॉक्साइड आयन है वो कम इस्थाई होता है सुनियो ध्यान से क्या होता है कम इस्थाई और यदि फिनॉल के उपर आपने लगा दिया यहां लगा दिया या कहीं भी लगा दिया यहां तो लगने का नहीं है यहां लगेगा तो यहां यदि आपने नोटू लगा दिया तो एन नोटू की आदत इलेक्ट्रोन खेंचने की है जिसकी वज़े से अब के बार एच पॉरेटिम निकल के जो भाग गयागा उससे बनने वाला जो फिनॉकसाइड आयन है वो जादे स्टेबल होगा जो फिनॉकसाइड आयन जादे स्टाई होता है या जो भी आयन जादे स्टाई होता है उसके बनने के चांस उतने ही जादे होते हैं इस चीज़ को समझ लेना आपको जो आयन जादे स्टाई होता है उसके बनने के चांस भी उतने ही जादे होते हैं इसलिए हम कह रहे हैं कि NO2 grow экattge होने से क्या होगा जो phenoxide ion बनेगा वो ज़्यादे Stable होगा और phenoxide ion बनने वाला जो ज़्यादे Stable होगा इसलिए जब benzene ring के उपड़ आप NO2 group को जोड़ते हो phenol के के मानलो फिनौल है फिनौल के बेंजीन रिंग के उपपर आप फो को जोड़ते हो तो फो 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 फिनौक्साइड आयन बंता है वो ज्यादे इसलिए नो टू गुरूप जोडने से स्ट्रॉक्चर में आपको साफ नजर आ रहा हुगा यह इसमें तो यह वाला रिसमें यह बात को दिखाता है कि हाँ के लिलेक्टॉन को इसे आकराउसिक करने का इसके नदर क्या है क्षमज़ता है ठीक है इं। अच्छे जल्दी से स्क्रीन सूर्ट लो, फिर अगली बाद करेंगे क 와 option number 9, ले लिए बेचे फ्रीन सॉर्ट ठीक है अब आजज़ा व क्षे नंबर 9 अथ rushessa सबसे पहले इन्होंने दी है राइमर टीमेन अभी करिया बहुत इम्पोर्टेंट रियक्षन है मैंने आपको पहले भी कई वार पढ़ाई है मैं लिख दूं यहां इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट रियक्षन है जो भी रियक्षन किसी विग्याнить के नाम पर आपती हो तो समझ जाओगी वो रियक्षन इंपॉर्टेंट है पेपर में आपका इंतजार कर रही है ध्यान रखना इस चीज़ को जितने भी नेम रियक्षन है नेम रियक्षन का बतलब जो रियक्षन किसी वैज्ञानिक के नाम पर हो देखो यह हमारा बैंजीन रिंग है और बैंजी स्किल्विदों की इस डाले क्टने स 연습 है जब इनका रियक्षन होता है तो तीम्नों सी एल ओर किनों एन ने हैं अब तरी के ठीक है तो मैं हाँ लिख दूँ कि 3 तो निकले हैं NaCl जल के अनू देखो H कितने हैं 1,2,3,4 H हैं तो 4 H को आप ऐसे लिख सकते हो 4 H और 2 Oxygen यह 2 Oxygen यूज होगे 1 बचा एक तो C बचा, 1 H बचा और 1 Oxygen बचा है तो यह Benzen Ring और Benzen Ring के Top पे OH और यहां 1 C बचा था, 1 H बचा था, 1 O बचा था तो इस तरह का Product हमें मिलता है नाम बता दोगे? बताओ क्या है? मैंने कई बार बताया आपको Salicylal Dehyde क्या नाम है बटे? Salicylal Dehyde है इसको नाम ठीक है? क्या नाम है बटे? Salicylal Dehyde नाम ध्यान रखना है अच्छा दूसरा देखते हैं क्या दिया है इन्होंने दूसरा दिया है कोलबे अभीकरिया दूसरा दिया है कोलबे अभीकरिया कोलबे रियक्शन भी important है क्योंकि ये रियक्शन भी कोलबे वैज्ञानिक के नाम पर है ये लिख दिया मैंने important चलो इस रियक्शन को भी देखते हैं ये भी आपको करार रखी है ये बेंजीन रिंग लिया और बेंजीन रिंग के टॉप पे हमने लिया ओ एच और थो पोजिशन पे एक एच दिखाया है जब आप इसका रियक्शन एन ने ओएच से करते हो एन ने ओएच तो एन ने ओएच से करने से क्या होता है कि यहाँ पर जो है एच और ओएच निकलेगा इस टूओ बन गए चलो मैं लिख दूँ वैसे लिखने की ज़रत तो एन यह एस टूओ निकल गया पता है ना कैसे निकला यहाँ से एच और यहाँ से ओएच और आपका एन ने आ जाएगा वहां तो 2016 फिंथ बन गया यह यह तो फिनॉल था यह लेक सकते हो आप क्या था यह फिनॉल और यह क्या बन गया में सूर्डियं कि l इस और सुडियं फिनॉपसाइड यह जो सौडियं फिनॉपसाइड बना है इसके उपर आपको दो काम करने Piece नमबर एक तो आप CO2 का reaction करा दो और नमबर दो आप acid का reaction करा दो यानि अमलिय माद्य में इससे क्या होगा कि यह यहां reaction करेगा और यहां से निकल जाएगा N-A positive और इस benzen जिनके top पे आ जाएगा क्या? OH, phenol आ गया और CO2, यदि यहां H था C-O-H, यहां जाएगा C-O-H तो benzen ring, benzen ring के top पे क्या है? OH है, और ortho position पे क्या है? C-O-H, तो यह तो क्या बना बताओ, इसे भी मैंने आपको सिखाया था Salicylic acid, क्या बना बैटे? Salicylic acid बना है, तो इस तरीके से आपको यह दोन्नों reaction याद रखनी है यह था हमारा क्योप्षय नंबर 9 अब आते हैं क्योप्षय नंबर 10 से देखते हैं क्योप्षय नंबर 10 क्या दिया है क्योप्षय नंबर 10 दिया है Ethanol-Wet-3-Methyl-Pentane-2-All Ethanol-Wet-3-Methyl-Pentane-2-All से प्रारंब कर 2-Ethoxy-3-methyl-Pentane से प्रारंब कर क्या बनाना है ? तू इथोक्सी दूसरे पर तो इथोक्सी जाहिए इन्हें दूसरे कार्बन पर टू इथोक्सी यानि कि इथर बनवाना इन्हें थ्री मिथाइल पेंटेन थ्री मिथाइल पेंटेन के विलियम सन संसलेशन की अभीकरिया लिखिये के विलियम सन संसलेशन की अभी करिया लिखिये बिल्कुल लिख देंगे बहुत आसान के उससे ने ध्यान से देखे उगरा इन्होंने क्या कहा है यहां से हम इसका अंसर लिखेंगे चलो इन्होंने कहा है इजेनोल लो और त्री मिठाइल पेंटेन टू ओल लो यह दो चीज़ लेनी है और इनसे आपको बनाना है त्री मिठाइल पेंटेन यानि एक ऐसा पेंटेन बनाना है जिसके दूसरे नंबर पे तो इठाइल हो और तीसरे नंबर पे मिठाइल हो ठीक है ये बनाना आया है तो करें सुरू देखो सबसे पहले इन्होंने का है इथेनॉल तो पहले इथेनॉल ही यूज़ कर लो आप ये हमारे पास से C2H5OH इथेनॉल है न देखो इथाइल अलकोहल कहे दो या इथेनॉल कहे दो बात तो यह ही है आप इसका रियक्शन है एच बी आर से करो एच बी आर एच लए चाई किसी से भी कर लो मर्जी आपको पताएं यहां से वह निकलेगा और यहां से एच निकलेगा एस्टो निकल जाएगा में प्रोड़क्ट आ जाएगा इसाइल ब्रोमाइड क्या जाएगा इसाइल है निकल गया है ऐस्ट वों तो इफाइल बॉमएड बना लबा लए इनोंने कहा था इसे नौल को डारेक्ट हम यूज नहीं कर सकते इसलिए नमबर दो फिर कहा है इन्होंने क्षीम फेंटेन फेंटेन उन्स कारबन एक दो एक है तीन तीसरे इनोंने क्या गाई मिथाइल यह जोड दिया मिथाइल और दूसरे पर कहा है इन्होंने टू ओल ओच जोड दिया और यह सी एस स्थरी है देखो 1 2 3 4 5 देखो ठीपर मिथाइल है 2 तो थ्री मिठाइल हाँ थ्री मिठाइल पेंटेन हाँ पांच कार्मन है तू आल माने दूसरे नंबर पे ओएच है इसका भी हमें यूज करना है तो आप इसे जो है एक काम कर लो इसका रियक्शन सोडियम धातू के साथ करो जब सोडियम के साथ करोगे तो आपको पता है रिश करके मैं एस पॉजिटिव लिख सकता हूँ और यहां एन ने आ जाएगा यहाझ देश भी पिर सी एच टू ए फिर सी एच इसके निच्चे क्या है सी एस प्रिएच है किस्टे और पिर उमपाउंड बना है इसका नाम आप लिख सकते हो क्या नाम लिख सकते हो, sodium 3-methyl-pentoxide, भई sodium pentoxide ही तो है, पर तीसरे नंबर पे निखाइल है, 123, sodium का pentoxide है, तो sodium pentoxide लिखना चाहिए था, पर तीसरे नंबर पे methyl भी तो आगे, तो इसे bracket में लिख दो आप, पेंटा ओक्साइड कर दो चलो, ठीक है, या पेंटा ओक्साइड भी कह सकते हो, चलो पेंटा ओक्साइड ही कहते हैं, पेंटा ओक्साइड में कभी आप कन्फ्यूज हो जाओ, सही है वैसे पेंटा ओक्साइड भी, जैसे मित ओक्साइड, इत ओक्साइड, इसमें confusion नहीं होने तो तो sodium 3-michal pentoxide, नाम लिखना वैसे जरूरी नहीं है, अब आप क्या करोगे, अब आपको product मिल जागा, तीछ स्टेप पर आ गया हूँ आप क्या करो बेटे, ये जो sodium का pentoxide salt है, इस salt को लिखो पहले, जो हमने बनाया है CS3, CS2, CH इसके निच्चे जुड़ा है CH3, फिर है CH, इसके निच्चे जुड़ा है ONA, और फिर है CS3, यह लिख लिया इसका reaction कराओ जो पहले में बना था, C2H5BR C2H5BR के साथ इसका reaction कराओ यानि कि पहले नंबर पे तो हमने ब्रोमाइड बनाया, दूसरे नंबर पे जो हमें इन्होंने थ्री मिथाइल पेंटेंट टू ओल दिया था उसका सोडियम से reaction करके सोडियम का salt बना लिया अब इस सोडियम का salt की जो इसमें बना है इथाइल ब्रोमाइड जो पहले step में बना था उसके साथ reaction करानी है बिलकुल simple है, यहां से BR और यहां से N निकल जाएगा N ने BR निकलेगा N ने BR निकलेगा Side product आप यहां लिख दो N ने BR side product की तरह निकल जाएगा और main product आजाएगा N के जगा क्या आजाएगा N के जगा आजाएगा C2H5 यही तो आएगा यहां तो यह बनेगा आपका CH3 CH2 CH, यहां तो CH3 है और बेटे, CHOC2H5 इथाक्साइड नहीं है CH3, देखो numbering कहां से करोगे इधर से ही तो करोगे देखो क्या बनाना था आमे 2 इथाक्सी दूसरे नमबर पे इथाक्सी है यह एथाक्सी तो है मैं यहां लिख दू 2 इथाक्सी दूसरे नमबर पे इथाक्सी है 3 मिथाईल देखो तीसरे नमबर पे मिथाईल है 3 मिथाईल Pantene Pantene 5 कारवन है तो Pantene यही तो बनाना था मैं यही तो बनाना था देखो तो 2-2-ethoxy-3-methyl-pentane बन गया है तो आपको यह 3-D step याद रशने हैं क्या क्या करा है पहले एतहनौल का हमने hbr से reaction करके ethyl bromide बनाया फिर हमने लिया 3-methyl-pentane 2-all इसका sodium से reaction करके एक्स को आटागे sodium salt बना दिया अभी sodium salt को ले लो और इस ऐल bromide का reaction ले लो एन ने भी आर निकल जाएगा एन ने की जगा C2H5 बाजाएगा इस तरीका से reaction करना है यह कौन सा क्योफ़ों था यह 10 वा था जल्दी से screenshot लो अच्छा अब ले लिया बेटे 4 नाइट्रो बेंजीन के 1 मिथोपसी 4 नाइट्रो बेंजीन के वी रचन के लिए निम्न में से कौन से अभी कारक कौन से अभी कारकों का यूग्म यूग्मा ने जोड़ा उचित रहेगा कौन से अभी कारकों का यूग्म उचित रहेगा ये बताना है नंबर एक दिया है इन्होंने अभी बता देंगे हम साथ के साथ नंबर एक दिया है ये बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंके टॉप पे दिया है बी आर और बॉटम यानी पैरा पोजीशन पे दिया है नाइट्रो ग्रूप और इसके साथ दिया है इन्होंने यानी कि सोडियम मिठॉप साइड अभी ये पूछ रहेटी यदि ये दो अभीकारक आप लोगे तो रियक्षन हो जाएगी या नहीं होगी और क्या प्रॉडक्ट बनेगा वन मिठॉप ती पोर नाइट्रो बेंजीन तो हम कहेंगे बिल्कुल हो जाएगी रियक्षन इसलिए हो जाएगी क्योंकि ये जो CS3O है ये जब CS3O एन ने आइनों में तूटेगा तो CS3O नेगेटिव बनेगा और CS3O नेगेटिव की एक खासियत है यानि मिठॉप साइड आइन की एक खासियत है कि ये स्ट्रॉंग न्यूक्लियोफाइल है स्ट्रॉंग क्या है न्यूक्लियोफाइल है और इसका जो है वहाँ SN2 अटैक होगा क्या होगा SN2 अटैक मतलब कहने की बात ही है कि आपको SN2 रियक्शन सिखाईजी ना सिद्धी बात है कि ये जो आपका मिठॉक्साइड आयन यहाँ बनेगा वो एक प्रबल ना भी कस नहीं है वो वहाँ अटैक करके बी आर को बड़े असन्नी सा अटा देगा थीक है SN2 रियक्शन में आप हमेशा देखते हो कि अलकाइल हैलाइड के उपपर एलकोहल का जो रियक्शन में ने आपको सिखाया है अलकोहल छोड़ो एन ने ओचा मालो आपके पास अलकाइल है आरे आरे आरेक्स के उपपर कौन अटैक कर रहा था मां ओएस नेगेटीव भी तो कर रहा था यहीं तो सिखायता है SN2 में तो यहां जो है ओएस नेगेटीव तो है नहीं पर यहां मिजॉक्साइड आयने CS3O नेगेटीव वह भी अटैक करके इसे हटा देगा क्योंकि CS3O नेगेटीव एक स्ट्रॉंग नुक्लियोफाइल है एक प्रबल ना भी किस नहीं है जबिए वहान इटीव करका को ऐठा देगाती हосьरत तो ऑक एनने डेबहर हो यहां से बियार ऑख और मिकलेगा इनिकलेगा यहां लिख़ार चैसच अलब अकर Мेछन प्रोड़क्स डिक को प्रवाइब VN यूचन civic step 4C3O two नम्बरिंग कैसे करोगे वन टू थ्री फॉर बताओ, वन मिथॉक्सी है, पहले नंबर पे मिथॉक्सी है, फोर नाइट्रो है, चोथे नंबर पे नाइट्रो है, बैंजीन, बताओ ये बन गया नहीं, वन मिथॉक्सी, फोर पे नाइट्रो है बेंजीन तो ये वाला पहला वाला जो इन्होंने अभी कारकों का यूग्म दिया है इस यूग्म से तो पॉसिबल है प्रोडक्ट का बनना जो इन्हें बनानों ने देखते हैं दूसरा यूग्म क्या है दूसरा यूग्म इन्होंने दिया है बेंजीन और बेंजीन रिंग के टॉप पे दिया है इन्होंने ओ एन ने और बॉटम पे दिया है इस तरह का एक अभी कर्मक है या अभी का रखे और सी एस्ट्री बियार यह तो उल्टा कर दिया इसाब इन्हों भई CS3BR का मतलब RX से प्राइमरी RX तो प्राइमरी RX के उपर तो अटैक होता है यानि कि इसके उपर तो अटैक होना है यहां क्या होगा यहां एक प्राइमरी एलकाईल हेलाइड है क्या है प्राइमरी एलकाईल हेलाइड और प्राइमरी एलकाईल हेलाइड होने के कारण यहां कोई रियक्षन नहीं होगा मैं लिखुआ नो रियक्षन यदि होगा तो ना के बराबबर होगा बहुत कम चांस है रियक्षन होने के प्रोड़क्ट बन जाएगा पर इतना नह यहां अचगिक निहां झाले करते हैं तो इए yhtड देपन आप बन्ची कि दूवाइक व्रिड करते हैं यह वाल जोुबांड़ है यह वाला बॉड जो है पार्श ruim ethro यह इसमएं पाइर आंऌदी सद्रीकिंड यहां बनेगी घ्यार और कशने बीक्त तो ये primary alkyl halide है और primary alkyl halide है तो reaction होने की chance बहुत कम है ठीक है तो आप लिख सकते हो reaction क्यों नहीं होनेगी उपर लिखो जलो reaction क्यों नहीं होनेगी क्योंकि CS3BR एक primary alkyl halide है या primary alkyl halide है एक तो कारण ये है और दूसरा कारण ये है कि इस reaction में जो आकर्मनकारी अभी कर्मक होता है न वो alkyl halide होता है जब होती है reaction SN2 लिखाना में नहीं है SN2 attack इस अभी करिया में यदि आपको product चाहिए ये वाला इथर वाला इथर ही तो बनाए देखो देखो इसमें क्या बनाए इथर एलकाइल ग्रूप और बीच में ओ इस अभी करिया में आकर्मनकारी अभी कर्मक या आप कह सकते हो अटेकिंग रिएजेंट जिसे आप नुकलियोफाइल कहते हो नुकलियोफाइल होना चाहिए होना चाहिए जब होगा रियक्शन नहीं तो होने का नहीं है तो यह कारण है कि यह जो दूसरा इन्होंने युगम दे रखा है अभी कार्मकों का इससे product या रियक्शन बड़ी या असनी से आपको नहीं मिलेगी ठीक है बटे अब आ जाते हम क्योंसर नंबर 12 क्योंसर नंबर 12 ध्यान से देखिए जरा बारवा क्योंसर निम्न अभीकरियाओं से प्रारंब निम्न अभीकरियाओं से प्राप्त उत्पादों का अनुमान लगाओ निम्न अभीकरियाओं से प्राप्त उत्पादों का अनुमान लगाओ या लगाईए ऐसे लिख दो कि क्या बनेगा इं रियक्सन में देखते हैं चलो क्या क्या रियक्सन दीए नंबर 1 सबसे पहला रियक्सन क्या दिया है देखो इन्होंने दिये हैं पहले तो CH3 CH2 CH2 तीन कार्बन तीन कार्बन के बाद ऑक्सीजन है और पिर CH3 एथर है तो क्या ना मैं बताओ मिठाइल प्रोपाइल एथर आप लिख सकते हो मिठाइल प्रोपाइल एथर यह दिया है और इन्होंने कहा है कि इसके उपपर आप HBR का रियक्षन कर दो बहुत सिंपल सा रियक्षन पूछ लिया इसका रियक्षन है भी आरगा आपको बताए बॉन्ड है यहां से तूट जाएगा इधर H और इधर भी आर क्योंकि इस बॉन्ड के दुन्नों इलक्षन की तरफ जाएंगे तो ओ नेगेटिंग नेगेटिंग की तरफ S positive जुड सा है ध्यान रखना है जब जुडने की बात होती है तो तीन कार्बन वाला एलकोहल और एक कारबन वादा हैलाइड तीन कारबन वादा एलकोहलाइड ची स्ट्री सी एस टूर्वोड और साथ में क्या बना सी स्ट्री बी आर यही तो बनेगा इसका नाम तो बता दोगे आप नॉर्मल प्रोपाइलल नॉर्मल प्रोपाइल एलकोहल आयूपेसी नाम बता दोगे वन टू थ्री प्रोपेन वन ओल प्रोपेन वन ओल इसका नाम बता दोगे क्या नामें इसका बताओ मिथाइल ब्रोमाइड आयूपेसी नाम बता दोगे इसका बिटे ब्रोमो मिथेन क्या नाम होगा ब्रोमो मिथेन पहला तो यह पुच्छा है इनों दूसरा देखते हैं क्या पुच्छा है नमबर दो नंबर दो में इन्होंने कहा है कि आपका यह बेंजीन रिंग है दियान से देखिए यह क्या है बेंजीन रिंग और बेंजीन रिंग के उपपर जुड़ा है इसका नाम तो मैं रखुआ है इथाक्सी बेंजीन क्या नाम रखेंगे इथाक्सी बेंजीन इसके उपपर कह रहेगी इस बेंजीन रिंग है बेंजीन रिंग के उपपर जुड़ा है ओए फिनॉल नहीं बन गया यहां कहीं भी एक जगा जुड़ दो ऐसा मत सोचना की उपपर जुड़ना चाहिए है यहां यह सिमेटरीकल हेक्सागन है यानि कि यह सटकॉन बिल्कुल समसटकॉन है कहीं भी जुड़ सकता है इसमें वह फोई दिक्कत नहीं है दूसरा बनेगा C2H5BR बताओ यह क्या बनाएं यह तो बना है फिनोल और यह बना है C2H5 माने इधाइल और बी आर माने ब्रोमाइल ठीक है बेटे अच्छा स्क्रीन सॉट लो जल्दी से फिर देखेंगे अगले लिए स्क्रीन सॉट लो ले लिए बेटे स्क्रीन सॉट ठीक है अब देखेंगे बेटे हम इसका थर्ड पार्ट यह लिख दिया मैंने थर्ड थर्ड पार्ट में देखते हैं क्या है इन्होंने एक बेंजीन रिंग दिया है इस तरीके से यह बना लिए हमने बेंजीन रिंग और इहां दिया है इन् तो इम्हें निफुशिंंगी ज्लियासिकहरह कि यило है इसके उपर क्या रहेंगे लियक्षिं करो इक्षा मोर्व कंसंप्रेट एच्टूएशुएं तूर्द इस लिखेंगे और हम करेंगे नाइट्री करन ठीक है नाइट्री करन को आप कह सकते हो नाइट्रेशन तो हमें इस रियक्षन में नाइट्रेशन करना है आपको पता है कि जो एलकॉक्सी ग्रूप है और्थो पैरा डिरेक्टर होता है यदि आपको बेंजीन जिंग दे दी जाए इस तरीए से और इसके टॉप पे जोड़ जोड़ दिया हमने कोई भी आर के जगा सीटू एच्पाइब भी हो सकता है चीए तरी आपको मैंने अनु को पर जखना समय रहते हैं ज写ून मैं इस ग्रूप को ओवार को यह जोड़ दूना तो अगं इसके जस बराबर वाला यह और तो और यह मैटा होगा यह पैरा होगा। तो ये और्थो होगा ये और्थो ये मेटा ये पैरा आपको ध्यान रखना है मतलब इस सीज में कोई बच्चे बहुत ज्यादे कंफ्यूज होते हैं इस सीज में वे हमेशा सोचते हैं कि उपपर ही रखना बस जो मुख्य करियात्मक समूवे उसे उपपर ही रखना है ऐसा नहीं है वह बेंजीन रिंग पर किसी भी जगा हो सकता है आप नंबरिंग वहीं से स्टार्ट करोगे ज तो आप ऐसा जरूरी नहीं कि टॉप पे बनो जैसे कुछ बच्चे हैं कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इसे यहां बनाना चीए तो इसे यहां बना तो वही बात है एक ही बात है क्योंकि मैंने भी थोड़ी देर तहले आपको बताए कि यह एक समस्ट भूज होता है ठीक है त तो इसका जो वहाँ आपको बता क्या घ्रूप परेटेरेटर है तो इसका और छेसे यह तो होगा यहां तो मैटस अडिया डिखा दिखा दिया जोicide और या ससे हैस यहा bisa बतलब पक्की बात है इस तो निकलेगा निकलेगा प्रोडक्त क्या वनेगा यह बहनेघ्ग 40 ऑर वेंजीन के उपर यह 2 हए और यह जूडएगा क्या औन नो चुट सब्सक्तिểm गहां जाएगा तो यह प्रोडक्त आपका पहला बनेगा दूसरा प्रोड़क्स बता सकते हो, यहां तो होगी रियक्षन दूसरी, दूसरा रियक्षन ऐसे होगा, प्रोड़क्ट ही अबनेगा, यह बेंजीन रिंग, और बेंजीन रिंग के यहां तो आपका जो है, इठोक्सी ही ग्रूप है, और तो मेटा पैरा पोजिशन पर इठोक्सी नाइट्रो बेंजीन, क्योंकि नाइट्रो ग्रूप जादे स्ट्रॉंग है, इसके मुकाल ले, यह हो जागा, और्थो मेटा पैरा, यह हो जागा, पैरा इठोक्सी नाइट्रो बेंजीन, पैरा इठोक्सी नाइट्रो बेंजीन, अच्छा एक बात बताऊंगा खको हो आप और यदि नाम देना है ुपर इधॉक्सी नाइट्रоЬंजीन तू नम्बरिंग दे सकते हो अब आजाओ नमबर 4 पर ज्रान सा समझ लेना इसमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं बहुत ज़्याद है हाला कि मैं कोसिस करता हूं कि समझा के चलूं यह दे रखा इन्होंने CS3 का होल थ्राइज और कार्बन है फिर ऑक्सीजन है इसके बाद है ST2H5 देखो यह तो है कितने कार्बन है इसमें 3 और 1 4 ब्यूटाइल है और ब्यूटाइल में भी कैसा है यह तरसरी तरसरी ब्यूटाइल और इथाइल ईथर ब्यूटाइल का भी पहला आपता है इसलिए मनने पहले इसके गोलना तरसरी ब्यूटाइल और फिर इथाइल इतर यह है इन्होंने कहा है कि इसके उपपर आप रियक्शन करा दो है तो जादे तर बच्चे इसी बॉंड को तोड़ देंगे यह तोड़ना आपको बॉंड अब सवाल खड़ा होगे जी क्यों तोड़ना यह वाला बॉंड यह वाल अगरा भार ही बंद होगा क्योंकि इस कार्वन यह कार्वन है यह वाला कार्वन इससे एक से सरी उपपर जोड़ रहा है एक सीसरी यह जोड़ रहा है एक सीस्के साथ ओस्टीजन है फिर सीथीज्ट्टो सीच थरी सारी संवेस्ट ना खोल दीए बनने अब यदि मैं इस के दुन्नों electron oxygen की त्रफ होंगे पक्की बात है पर यहान फ्लस आई इफस्ट थोड़ा कम होगा ख्यानिक एलेक्ट्रों को इस तरीके से धक्ता देंगे इन Stones और यहां प्लस आई इसक प्लस आई इसका उसा चाही तो तीननों जब मिलके काम करेंगे तो je Temper रखने का जिसकी वजह से इस बोंड का जो बोंड पियार है वंक्सिजन की तरफ ज्यादे सरकेगाята can he Пон चैथ की तरफ ले जादे सरकेगा और कि तरफ तो बोंड जदेoserWork हो जाएगा क्या हो जाएगा जादे पोलर इसका मतलब यह है कि यदि यह बॉंट तोट गया तो आपके पास कुछ इस तरह का आयन मिलेगा आपको बेख एजरा ऐसा यह नहीं मिले गां और यह वाला कार्भॉकेटाइन नहीं मिलेगा क्या अपको और यह वाला वांट तूट गया तो कौन सा कार्बोकेटाइन मतलेगा ती टू एच फाइव और यह वाला तूट गया अब यदि मैं आपको पूझनू यार जरा बताई हो जरा इन दोनों में से ज़्यादे स्टेबल कार्बोकेटाइन नियुक्त फेटर लुट। स्टेबल होगता है उसकानले यह तो पहले स्टेफ में क्या होता है जो आपका आरेक से वो आयनों में तूटता है और आपके पास बनता है कार्बोकेटाइन और कार्बोकेटाइन प्राइमरी सबसे कम स्टेबल, सेकेंडरी उससे ज़्यादे स्टेबल और तर्सरी कार्बोकेटाइन सबसे ज़्यादे स्टेबल होता है 10,000 रुपे की नोखरी मिलई और 50,000 रुपे की नोखरी मिलई तो आप कौन सी नोखरी करना पसंद करोगे 5 वाली 10 वाली यज 95 वाली तो आप पचास वाली तो करना पसंद करोगे क्योंकि उसमें जादे stability आईगी आपके अंदर तो इसी तरीके से भाई बॉंड तो ये वाला भी टूट सकता है बॉंड तो ये वाला भी टूट सकता है सवाल ये खड़ा होता है कि इस बॉंड के टूटने से जो कार्बो केटाइन बनता है क्या वो ज्यादे स्टेबल होता है क्या इसे सांती मिलेगी पर जब ये वाला तो कार्बो केटाइन क्या जादे स्टेबल है क्या जादे सांती मिलेगी तो मैं कहूंगा कि यदि आपने इंडेक्टिव एफेक्ट माने 11th क्लास में प्रेणिक प्रभाव को निचोड दिया है और यदि आपने 12th क्लास में SN1 रियक्शन को पोड दिया है तो आप एक दम कि यह जो कार्बो केटाइन बनेगा यह जादे स्टेबल होगा जादे स्थाई होगा मज़े आ जाएंगे इसके जब बनेगा तो जब बिटे जादे स्टेबल होगा ना तो इसके ही बनने के चांज जादे बॉन्ड यही टूपतेगा बस आपको इस तरीके से सो सोचना होत कि आपका जो बॉंड तूटने के बाद कार्वो केटाइन बनता है और क्या स्टेबल होगा तो इसलिए मैंने इसे तोड़ा है अब आपको सब को पताएं कि इस बॉंड के दुन्हों इलेक्ट्रों ले जाएगा तो और इस पर कौन जुड़ेगा यह तो इहां क्या बनेगा सब्सक्राइब का होल फ्राइज जो होता है ना इससे तीनों को अलग अलग में लिख सकता है और सी है और उसके उपर जुड़ गया आई यहां तो सिंगल बॉंड लगाना नहीं चाहिए यहां नहीं बॉंड लगाना चाहिए क्योंगी कारवन की फिर सहीं हो जाकता में यह बनेगा यह जो पहला प्रोडक्त बनाएं तरसरी ब्यूटाइल आयूडाइड है तरसरी है ब्यूटाइल आयूडाइड अच्छा एक बात बताओं तरसरी को इस्तरे भी लिखते हैं कुछ बुक को अले सब्सक्राइब व्यूटाइल आयोडाइल अईयूपसी नाम तो लिखी डोगे इस लेकर दोगे आयूपसी नाम देखो कार्बन एक सीएस सीरी उपर है एक सीएस सीरी निश्चे है एक सीयस तरी इधर है तीन है न और इधर आईए नम्बरीं 123 यह सी तो करोगे दूसरे पर मिठाइल है, दूसरे पर आइडो है K, L, M, N, O, P, क्या हुआ, R, S, T A, B, C, D, E, F, G, H, I आई पहले आया 2 आइडो, 2 मिठाइल, प्रोपेल 2 आइडो, 2 मिठाइल, प्रोपेल देखो A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M आई पहले आया, M बाजन इसका नाम बताओ, C, 2, H, 5 इठाइल O, H, एलकोहल इठाइल, एलकोहल है या, I, U, P, A, T में इसका नाम होता है, E, Thinol ठीक है, बेटे तो इस तरीकर से आपको नाम लिखने की भी थोड़ी की प्रैक्टिस करते रहना चाहिए ठीक है, बेटे अब हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से स्क्रीन सॉट लेने ले लिए बेटे स्क्रीन सॉट ठीक है तो बेटे, मुझे उम्मीद है कि आज के क्योक्शन आपके समझ में आये होंगे आप बेटे बस एक बात का हमेशा ध्यान रहना कि जो बच्चा मेहनत और इमानदारी से काम करेगा पढ़ाई करेगा उसका भविश्य बहुत अच्छा होगा इस बात की 100% गारेंटी है इश्वर हमारी परिक्षा लेता है भग्वान गौड अल्ला हमारी परिक्षा लेता है वो देखता है कि ये बच्चा कितनी जल्दी तूट जाएगा मेहनत करने से यदि आप लगातार मेहनत करते रहोगे तो आपको सफलता मिलेगी इस बात की 100% गारेंटी है उसमें देर हो सकती है पर अंधेर नहीं हो सकती इस बात का ध्यान रखना है हमेशा और एक चीज ये भी ध्यान रखनी है कि जिस सफलता का फल आपको जितना बाद में मिलता है जितने लंबे इंतजार के बाद मिलता है वो फल उतना ही जादा मीठा होता है जिसे हम कहते हैं कि सबर का फल मीठा होता है इसलिए आपको सबर रखना चाहिए और मेहनत करनी चाहिए मिंस आपको पेसेंस लैस या धैरिये विहिन बिलकुल भी नहीं होना चाहिए आपके अंदर धैरिये होना बहुत जरूरी है क्योंकि यहाँ धैरिये का मतलब इस्टेबिलिटी है तो यदि आप धैरिये नहीं रख रहे हो पेसेंस लैस हो आपको एकदम सब कुछ चाहिए और एकदम सफलता चाहिए तो यह बात पक्की है कि जो भी आप प्राफ्ट करोगे तुरंत प्राफ्ट करोगे वो उतना अच्छा नहीं होगा उतना जदे इस्टेबिलिटी आपको नहीं देगा इसलिए लगातार मेहनत करते रहो थीके बेटे तो थैंक यू वेरी मच फोर वाचिंग दिस वीडियो ओके बाई करते बाई